तो गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल Constance mind में। यहाँ पर बीएड एडमिशन 2021 की जो कल 11 सितंबर को देर रात देर शाम तक ये जो एडमिशन प्रक्रिया है उसको शुरू कर दिया गया और आप कल से ही फॉर्म भर सकते थे, और लेकिन शाम को शुरू हुआ था तो हम ये कहेंगे कि आज आप अभी से तुरंत से फॉर्म भर सकते हैं। और इसमें जो है हम आपको फ़ीस, सीट वगैरह सारी डिटेल्स अवेलेबल कराएंगे। हालांकि पहले भी वीडियो बनी थी लेकिन उस समय एडमिशन ब्रोश्योर आया नहीं था, मैं प्रीवियस ब्रोश्योर के अकॉर्डिंगली पूरा आपको बताया हुआ था। बाकी लोग कमेंट्स भी करते थे, तो इसलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। इसको आप बहुत ही अच्छे से ध्यान से देखिएगा। एलिजिबिलिटी रूल, एग्जाम पैटर्न। तो बीएड के लिए सबसे पहले इसका ब्रोश्योर खोलेंगे। ब्रोश्योर खोलने के लिए आप ए यू प्रवेश दो हज़ार इक्कीस डॉट कॉम पर भी जा सकते हैं, अदरवाइज अदरवाइज़ आप डायरेक्ट जाइए कहाँ पे, इस साइट पे इलाहाबाद विश्वविद्यालय, और नीचे आप सेक्शन पे जाएंगे तो आपको एडमिशन सेक्शन दिखेगा, वहाँ से आप सेलेक्ट कर लीजिएगा पी जी ए टी, क्योंकि बीएड जो है वो पी जी ए टी के अंतर्गत आता है। तो पी जी ए टी जो है उसमें आप जाइएगा, फिर ऊपर बीएड आप दिखेगा, आप यहाँ से ब्रोश्योर डाउनलोड कर सकते हैं, B Ed, L L M, M Ed, M B A, P G A T, तो आप इसको डाउनलोड कर लीजिएगा। बीएड एडमिशन टेस्ट 2021 का ब्रोश्योर कल ही रिलीज हुआ शाम को। और यहाँ पे फ़ीस आपको कितनी देनी है, रजिस्ट्रेशन फ़ीस जो है यहाँ पे थोड़ा ज़्यादा होती है, तो आप देख सकते हैं सोलह सौ रुपये for unreserved E W S and O B C category के लिए तथा S C S T P H के लिए आठ सौ रुपये है। और ये आपके जो सेंटर्स होंगे प्रयागराज, लखनऊ, कानपुर, गोरखपुर, वाराणसी, बरेली, आजमगढ़, उत्तर प्रदेश, पटना, भोपाल, न्यू दिल्ली, कोलकाता, बेंगलुरु, गुवाहाटी, हैदराबाद, जयपुर एंड तिरुवनंतपुरम। सेंटर्स अच्छे खासे हैं, आपको इसको कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन प्रोसेस जो है कल से शुरू हो चुका है ग्यारह नौ से, और लास्ट डेट आपका तीन दस रहेगा, तीन अक्टूबर। और एंट्रेंस टेस्ट की डेट अभी नहीं आई है। एडमिट कार्ड आपका एंट्रेंस टेस्ट से एक हफ्ते पहले डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा। और एडमिशन्स जो बीएड कोर्सेज में हैं उसके लिए सीट आपको बता दें तो यहाँ पे दो ही कॉलेज हैं। एक है kptrainingcollege जो कि गवर्नमेंट एडेड कॉलेज है, ये इसका मेन कॉलेज है, और एस एस खन्ना है, क्योंकि AllahabadUniversity में कैंपस में सीटें बीएड की नहीं होती हैं, यही दो कॉलेज हैं, इन्हीं दो कॉलेज में वो सीट के लिए एग्ज़ाम करवाता है। तो एस एस खन्ना जो है वो गर्ल्स कॉलेज है, केपी ट्रेनिंग गर्ल्स और बॉयज़ दोनों कॉलेज हैं, मतलब इसमें बॉयज़ गर्ल्स दोनों एडमिशन ले सकते हैं, और एस एस खन्ना में सिर्फ गर्ल्स। यहाँ पे आपका जो बीएड है, BEd course will be of two years, ये दो साल का बीएड कोर्स है, और अगर आप फेल वगैरह होते हैं तो तीन साल मैक्सिमम आप कंप्लीट करना होगा। उसके बाद आता है कि आपकी एलिजिबिलिटी क्या होगी, तो बैचलर डिग्री आप फिफ्टी परसेंट मार्क्स से रिलेवेंट सब्जेक्ट में होनी चाहिए, या फिर master degree science, social science, humanities, bachelor, masters degree में आपका फिफ्टी फाइव परसेंट होना चाहिए अगर आप मास्टर से कर रहे हैं तो, और अगर आप यूजी से कर रहे हैं मतलब कि अंडर ग्रेजुएट से, तो आपका फिफ्टी परसेंट पा होना चाहिए, ठीक है। रिलैक्सेशन भी है यहाँ पे, ये आप देख सकते हैं, S C, S T, O B C, P W D वालों को रिलैक्सेशन है क्वालिफाइंग मार्क्स में।
बीएड कैंडिडेट, बीएड एडमिशन में only those candidate can apply who passed the qualifying UG PG examination for the University of Allahabad और any other university recognised by UGC. अब हम आपको बता दें कि कहाँ आप किस सब्जेक्ट्स के लिए आवेदन कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं admission to arts, science and commerce stream shall be done on seat decided on the NCTE regulation. Commerce teacher non availability, due to non availability of commerce teacher in KP training college, BCom boys candidate can not apply BEd admission test. यहाँ पे सीधा कह रहा है कि कॉमर्स के टीचर्स जो हैं उनकी अवेलेबिलिटी केपी ट्रेनिंग कॉलेज में नहीं है, इसलिए केपी कॉलेज में बीकॉम बॉयज़ एडमिशन नहीं कर सकते। अदरवाइज सीधा सीधा हम ये कहें तो बीकॉम के जो लड़के हैं वो एडमिशन नहीं ले सकते बीएड में इलाहाबाद यूनिवर्सिटी में, क्योंकि आज जो एस एस खन्ना है वो तो सिर्फ लड़कियों का है। तो अब थोड़ा सा और नीचे आएंगे तो आपको थोड़ा सा और कुछ एक पॉइंट दिखा देते हैं, क्योंकि सारे पॉइंट्स हमको करेक्ट कवर करने जो मेन मेन हैं। अब मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ, जैसे केपी ट्रेनिंग कॉलेज है ना, तो यहाँ पे मैं मैक्सिमम इनटेक 62, यहाँ पे 62 सीट है जो कि arts science stream for boys and girls दोनों के लिए है। फिर उसके बाद एस एस खन्ना कॉलेज है, इसमें सिर्फ फीमेल कैंडिडेट रहेंगी और इसमें जो है मैक्सिमम इनटेक 125 है। और इसमें जो है for arts science and commerce तीनों स्ट्रीम, मतलब लड़कियां अगर कॉमर्स स्ट्रीम से हैं बीकॉम की तो वो अप्लाई कर सकती हैं एस एस खन्ना में। अब यहाँ पे थोड़ा सा फॉर्मेट है बीएड एडमिशन टेस्ट का, किस तरह से टेस्ट होगा। तो जो एडमिशन टेस्ट है shall be one question paper for two hour duration. यहाँ पे एक question पेपर होगा और दो घंटे का होगा। This question paper shall have two section, यहाँ पे दो सेक्शन होंगे। Section one will have twenty items, ठीक है। सेक्शन वन में कितने होंगे, ट्वेंटी आइटम होंगे। इसमें जो है कि मतलब ट्वेंटी क्वेश्चन होंगे हिंदी लैंग्वेज के, कॉम्प्रिहेंशंस के, and twenty items of English language comprehensions, twenty items of general knowledge and current affairs के, and twenty items mental ability के, ट्वेंटी आइटम जो है टीचिंग एप्टीट्यूड के। These सौ आइटम्स शैल बी कंपलसरी, मतलब ये जो वन सेक्शन, सेक्शन कौन सा सेक्शन वन है वो कंपलसरी होगा, इसमें सौ क्वेश्चन होंगे, ठीक है। अब आते हैं सेक्शन टू में। सेक्शन वन सभी के लिए कंपलसरी हो गया। सेक्शन टू में पचास आइटम होंगे, मतलब पचास क्वेश्चन होंगे जो कि सब्जेक्ट कंटेंट नॉलेज के होंगे। Every candidate shall have to answer all the fifty items from any of the art, science of commerce. जो स्ट्रीम आप चूज करेंगे उस स्ट्रीम से आपके फिफ्टी आइटम्स होंगे। ये आप अपने स्ट्रीम का क्वेश्चन करेंगे, दिया रहेगा आपको आर्ट्स का भी, साइंस का भी, कॉमर्स का, जो आपका स्ट्रीम होगा आप वो करेंगे। लेकिन जो सौ क्वेश्चन वन सेक्शन के होंगे, सेक्शन फर्स्ट के, उसको सभी को करना है, ठीक है। ये आपके बी ए, बी एस सी और बी कॉम से आएंगे जो सेक्शन टू वाले हैं, ठीक है। अब यहाँ पे थोड़ा सा और भी आप देखेंगे तो item science stream will be from physics, chemistry, maths, zoology and botany subject से। उतना बताने की जरूरत नहीं, उतना आप लोग समझते हैं। Candidate shall have to answer डेढ़ सौ क्वेश्चन, मतलब आपको डेढ़ सौ क्वेश्चन का आंसर देना है और सभी जो है दो मार्क्स से होंगे। Item each item shall carry two marks. तो सभी क्वेश्चन जो है टोटल क्वेश्चन डेढ़ सौ, टोटल मार्क तीन सौ रहेगा आपका। Admission test shall be held through online mode, ये एडमिशन टेस्ट आपका ऑनलाइन मोड में होगा।
और centre allotted by the university, university का जो सेंटर अलॉट किया जाएगा उसके थ्रू, ठीक है। Minimum qualifying marks and deduction of gap year, अगर आप गैप करते हैं तो यहाँ पे देखिए the test no mark will be deducted for their grand total. देखो यहाँ पे है same year in which they appear in the admission test, no marks will be deducted from their grand total, but those who appear after the gap of one year five percent, अगर टू ईयर है तो टेन परसेंट, थ्री ईयर गैप है तो पंद्रह परसेंट, इससे ज़्यादा डिडक्शन नहीं होता है। और यहाँ पे थोड़ा सा आप देखेंगे तो यहाँ पे निगेटिव मार्किंग के लिए दिया नहीं है, तो निगेटिव मार्किंग मतलब नहीं है, निगेटिव मार्किंग का चिंता आपका ख़त्म हो जाना चाहिए, क्योंकि पिछले कुछ ही कुछ सालों से निगेटिव मार्किंग को यूनिवर्सिटी ने एकदम से ख़त्म कर दिया था, तो इसलिए किसी भी एग्जाम में निगेटिव मार्किंग नहीं होती है। अगर होती निगेटिव मार्किंग तो यहाँ दिया होता, नहीं है इसलिए नहीं दिया है। एप्लीकेशन प्रोसीजर यहाँ पे है कि किस तरह से आप अप्लाई करेंगे। तो द, आपको सबसे पहले ऑनलाइन फॉर्म को सबमिट करना है। आप रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करेंगे तो आप रजिस्ट्रेशन करेंगे, इसी साइट पे जाना है आपको W W dot A U dot, मैं पहले ही बता दिया, आप इसी पे जाके रजिस्ट्रेशन करें और या फिर यहाँ से भी आप डायरेक्ट जा सकते हैं। फिर आपको डिटेल्स सब निकाल लेनी है और जैसे फॉर्म भरते हैं उसी तरह से भरना है, कोई बहुत ज़्यादा एडवांस नहीं है, ठीक है। कोई दिक्कत होती है तो आप इस पर बात भी कर सकते हैं, ऐसे नंबर है, या फिर आप हेल्प डेस्क पे मेल कर सकते हैं, आपको जल्द से जल्द रिप्लाई में मिलेगा। आपके कोई भी क्वेश्चंस, हाँ फीस, तो दोस्तों फीस के बारे में भी वो बता देते हैं थोड़ा सा कि kptrainingcollege हो चाहे एस एस खन्ना, आपको केपी ट्रेनिंग जो है को एडेड गवर्नमेंट कॉलेज है, तो यहाँ पे बारह हज़ार लगभग आपको पे करना पड़ जाएगा दोनों साल। तो थोड़ा सा पहले साल जो है आपको पंद्रह हज़ार लगभग लग सकता है, लेकिन सेकेंड ईयर में आपको बारह हज़ार तक लगेगा। एस एस खन्ना में भी सेम इसी तरह से है, थोड़ा सा वहाँ पे लो रहेगा फीस। kptrainingcollege में बारह हज़ार, तो आप इतना मान के चलिए कि बारह से पंद्रह हज़ार के बीच में आपकी फ़ीस होने वाली है। स्कॉलरशिप मिल जाती है, स्कॉलरशिप की चिंता ना कीजिएगा। और भी कोई क्वेश्चन हो तो आप बताइएगा, मैं हमने मैक्सिमम कवर करने का कोशिश किया है, कुछ छूटता है तो कमेंट में आपको सभी का रिप्लाई देंगे। धन्यवाद।